नमस्कार मैं लॉक्टर पूर्णम जैस्वाल, आज हम राय फाइटा के बारवे भाग में इस फैग्नम के बारवे पढ़ेंगे, सबसे पहले इसका परीचे, प्लासिफिकेशन, हैबिट औन हैबिटाइट, उसके गेमिटोफाइट, प्लांट बॉड़ी कैसी होती है, उसका इनके बार में हम इस दाव से देखेंगे, सबसे बहले एक छोड़ा सब परीचे, इस स्फैग्नम को पॉरी दुनिया में लगबग 333 स्पिशीज इसकी पाई जाती है, इंडिया में मुख यूरुप सी हिमालया से पाई जाती है, और इसकी 20 स्पिशीज लगबग यहां पर कर चीजर रएपर की गई है, इसकी बहूं की स्पिशीज है वो है। इसकी स्फैग्नम निमोरियम कि मीत करोशं। sphagnum tenelum, sphagnum molluscum, कुछ species इसकी hydrophytic होने के वज़ासे समस्ट भी होती है, पानी में डूबी रहती है, जैसे की sphagnum obeisum and sphagnum cupsidatum. अब इसकी habit on habitat, इसका आवास और इसका सभाव क्या होता है, ये aquatic या semi-aquatic भी हो सकती है, स्वैम पॉंड में पाई जाती है, दल्दली राकम में पाई जाती है, and they form dense mosses, या कुछन बनाती है, स्वैम में, जहां पानी के दिखता होती है, पॉंड में, लेक की मार्जन के उपर, बड़े-बड़े तालाबस होते हैं, उनके मार्जन पे किनारे, and wet hillsides में भी. They grow along the bank of lakes, जो lakes होते हैं, बड़े-बड़े तालाब होते हैं, किनारे पे होती है, और धीरे-धीरे अंक्रोच करते हैं, यह पूरे water body को ढख देती है, और इस तरह से यह पूरा bog उनाती है, और इसी को bog क्याते है, and they completely cover up the lake, और जो कि देरे-देरे bog में transform हो जाता है, इसी लि से दिखाई देते हैं, जितने भी species होती है, स्वेगनम की, they all accumulate water, पानी का बजाब का सकती है, often grow with bright colors, बहुत सार बाइट कलर में भी दिखाई देती है, जिसने के deep red, rose pink, etc, और ऐसा होता क्यों है, due to the presence of water soluble pigment, water soluble pigment, anthocyanin present होने के वज़े से, यह colorful दिखाई देती है, यह perennial हो growth unlimited होती है, और जो growth होती है, वो single apical cell के बारा होती है, एक apical cell होती है, इसके वज़े से grow करता है, और इस apical cell के 3 cutting facels होते हैं, जिसमें division से, यह plant bodies की, साल तर साल बढ़ती रहती है, अब देखते हैं, इसे classification क्या होता है, this is systematic position, division is bryophyta, class bryopsider, इसको मसाहिभी कहते हैं, subclass sphagn family, order sphagnase, family sphagnase, and genus sphagnum, family sphagnase में एक ही genus, जो है, वो sphagnum को report की रही है, अब देखते हैं, gametophytic plant body का external feature क्या होता है, plant body is gametophyte, क्योंकि bryophyta है, bryophyta का यह लक्षन होता है, और यह दो stage में इसके plant body हमें दिखाई देती है, पहली है juvenile protonyma stage, जब इस पोर germinate होता है, तो एक छोटा सा protonyma type structure बनाता है, that is juvenile stage, और दूसरी जो stage है, leafy gametophore stage, जो की पूरी adult mature phase होती है, जो juvenile stage होती है, यह बनती है, यह बनती है by the germination of sphors, जो sphors of fetish generation के बाद बनते है, उसके germination से juvenile stage बनती है, और यह होती कैसे, it is irregularly lobed, irregular lobed होती है thalus, जिसकी मोटाई लगबग एक cell थिक होती है, और यह सबस्टेशन से अटेच करती है, क्योंकि इसमें multicellular results पाजाते हैं, और इन results के अंदर oblique septa पाजाती है, यह आप देख सकते हैं, this is juvenile stage, इसमें यह protonema है, डिवाइड होकर multicellular results बनाती है, और बाद में जब यह plant develop होता है multicellular होके नहीं के बाद mature stage, तो इस चितर में यह यहां पर juvenile stage दिखाएगे यह नीचे की तरफ, जिसमें leaf जैसा structure नहीं पाजाता, बाद में develop होने के बाद ही leafy gametophyte बनाती है, इसको आगे देखी, from the protonema, protonema से ही arise होती है erect leafy gametophyte, इसको gametophore भी कहते हैं, जो very young gametophytes होते हैं, उसमें multicellular results पाजात हैं, जिसमें oblique septa होती है, यह आपको पहले बता दिया भी आपको, लेकि जिए mature gametophyte बन जाने के बाद, जब leafy gametophyte बन जाती है, gametophore जिसको कहते हैं, इसमें राइजाट्स नहीं पाजाते हैं, वो क्यों नहीं पाजाते हैं, उसका विवर्ण हमागे देंगी, leaf के characteristic में जुक ऐसा होता है, इसके बाद है इसको राइजार्स की, अब शक्ता नहीं रह जाती है, जब mature gametophyte होता है, इसको इसको stem भी कहते हैं, जिसको stem भी कहते हैं, and second, leaves, तो जो gametophyte है, adult gametophyte है, उसके दो भाग होता है, दो भाग से मिलके बना होता है, axis, यानि की stem, और leaf, यह का चत्र में देख सकते हैं, this is mature, यानि की adult gametophyte, और इसके जो यहाँ पर capsule बना हुआ है, capsule is a part of sporophyte, this is head or capitulum, जिसको कुमा का नाम से जानते हैं, वो भी मैं आगे बताऊंगे आपको, these are leaves, green color की leaves होती है, बहुत ही completely arranged होती है, दो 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 की branches होती है, pendant and divergent, वो भी जो main axis होती है, वो soft होती है, weak होती है, at young stage, young stage में तो यह बहुत ही soft and weak होती है, लेकिन बात के stages में, it becomes erect and stout, सर की दिखाई देगी, shortest stout, and erect सिधी खड़ी होगी, इसके लंबाई ही जो होती है, लगबग 12 inch के बराबर होती है, और इसका diameter जो होता है, 1.2 mm के लगबग बराब होता है, क्योंकि इसका जो ऊपर का हिसा है, वो बाहर की तरह आता है, surface की तरह आता है, photosynthetic होने के वज़े से, और जो terrestrial form होती है, उसमें जो access होता है, वो short होता है, start का मतलब short, at the apex of the main stem, जो stem है, axis है, उसके apex के पास, tip के पास, बहुत सारी चोट-चोटी branches होती है, limited drones वाली वो crowd कर देती है, वहाँ पर घने, बहुती घने, dense form में लगी होती है, और यहाँ पर एक गुच्छी के तरह दिखाए देती है, जिसको हाँ, coma के नाम सजाते है, तो coma कर जाता है, this is coma, यहाँ पर अब देखें, धेर सारी branches यहाँ पर, एक साथ, head के पास लगे हुई है, apex के reason and this is sporophyte, this is archagonal branch and radial branches, वो हम आगे भी आपको दिखाएंगे, जो coma होता है, वो बनता क्यों है, यहाँ कि जो main stem है, axis है, उसकी जो internodes है, जहाँ पर leaves लगी होती है, these are very condensed, वो बहुती पास पास होती है, बहुती ही condensed होती है, इस वहाँ आपर, जो branches है, leaf bearing branches है, वो बहुती पास होने के वैसे घनी दिखाई देती है, जैसे से stem की लंबाई बनती है, बढ़ती है, वैसे वैसे जो short branches होती है, चोटे branches जो होती है, वो elongate होने लगती है, लंबी होती है, और वो become normal branches, normal दिखाई देती है, axis में जो branch होती है, बहुती प्रफूस होती है, बहुती घनी branch होती है तो अगर एक ब्रांच यहां से निकली हुई है इसे लेटरल ब्रांच यह या तो यह सिंगल हो सकती है या फिर एक टाफ और फ्री टूएट ब्रांच यह तो अगेली निकलती है या फिर तीन से आट ब्रांच का गुच्छा निकलता है यहां से उसके बाद फिर अगली ब्रांच होगी वह फोर्थ लीफ के एक्जल में से न लाटरली डावर्ट होती हैं और हरिजॉन्टली औरींटेट होती हैं साइट वाइसज दूसरा होता है पेडेंट या फिर डूपिंग या फिर फ्लेजलिए-फ़ वर्मस बांचेज इनको दिकर्एंट भी कहते हैं यह जो मैंचेज होती है यह भी एकसल से कहते हैं, flagelly firmness भी कहते हैं, and this is divergent, यानि कि ex-current branches. यह थोड़ी दूतर तो horizontal दिखाई देती हैं, उसके बाद यह hand करती हैं, जबकि यह pendant branches होती हैं, उसी दहीं नीचे की तरफ oriented होती हैं. जो दोनों branches होती हैं, these pendant or decurrent branches जो होती है, pendant branches, they act as water conductors. इन कम की काम होता है, water conduction. जो submerged species होती हैं, जैसे कि sphagnum obisum and sphagnum cuspidatum, उनमें सारी branches से मिला होती हैं, उसमें इस तरह की divergent, differentiation नहीं निखाई देता. अब leaf कैसे होती है? Leaf जो होती है, born on the main stem, main stem पे भी होती है, as well as branches पे भी होती है. जो stem पे होती है, वो थोड़ी दूर-दू अरेंज होती है, जो lateral branches से present होती है, these are small, और overlapping करने का मतला है, बहुत ही pass-pass अरेंज होती है. Leaf का जो arrangement होती है, जो जो जिसको हम फेली टेक्सी के नाम से भी जानते है, वो two by five होता है, यानि कि प्रते एक दो सर्केल जो है, वो पांच पत्तियां पूरी बरती है, और जो छटी पत्ति होती है, वो जो first पत्ति थी उसके ओपर दिखाई देती है, तीसरी होगी, जो पहल बोक्त रो की पहले पत्तिया ही ऐउपर आएगी, जो पत्तियां होती है, इजिस अरी थिन, वह तत्ति-पत्ति होती है क्योंकि एक सल मोटाई होते हैं, इनके सर्फ सिंगल साल मोटी होती है, छोटी होती हैं, अबILY थे dot yonad बाड aid, पिद बारड बेस, इनका लेकिन जो बे दिखाई देते हैं एक जाली नुमा संगस्ना दिखाई देती है यहां पर आदेश कते हैं इस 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 अपक्स इस एक्यूट कोई मेंडरेग प्रेज़न नहीं है अब लॉंग है अन्द इस आफ और आपको बता दिखाई उसमें स्मॉल लिविंग सेल होती है इस आफिर इसको एसिमिलेटिक सेल्स भी कहते हैं वज़ा यह कि दे इस वज़े से ही सिंधेश में हायक होती है जो दूसरी से लोती है दिजा कलालस इसको हाइलाइन रॉंबर्डल सेल्स भी कहते हैं क्योंकि आकारे में रॉंबर्डल होता है जो क्लोरोफिलस सेल्स होती है फोटो सिंथेटिक वीजा ट्राइंगुलर शेप या फिर बाई कॉनवेक्स शेप और इसको से बहुत सायरे डिस्काइट गलोवीज़ेश प्रेजन होते हैं यहां पर आप चेतर में देख्याते है प्रब्लक्त चेल्स आतकि है जो हाइलाइन इस से SARAH जो प्रोंत में जीजा कलालस और यह लाज़ होती है, बाडी होती polygonal होती है और colorless क्यों हो जाती है because of they lose their protoplast their protoplast dead हो जाता है इस वज़े से ही colorless हो जाती है जो highline cells होती है इनके wall में बहुत सारी posts present होते है और इनकी wall की जो ठीकनिंग होती है वो spiral होती है यहाँ पर आप देख सकते हैं these are colorless highline cells these are highline cells और इस highline cell के ऊपर जो a line है दिखा रही है these are spiral thickness of the wall और भी चीच में यहाँ पर पोर्स दिखाए देते हैं गोल गोल सर्कुलर पोर्स present है यहाँ पर यहाँ लेबल देख सकते हैं आप जो highline cell का कारिगा है highline cell आप a remarkable capacity of water retention वो water के absorb कर सकती है और water retention कर सकती है इसलिए इसको capillary cells भी कहते हैं internal structure कैसा होता है सबसे पहले stem या axis का internal structure कैसा होता है stem में तीन distinct layer पाय जाते हैं first is cortex या फिर इसको hyalodermis भी कहते हैं क्योंकि यह colorless होता है this is the outermost reason बहा सबसे बहा का reason होता है cells छोटे होते हैं और very compact होते हैं in young axis जो young axis होते हैं and in lateral branches और जो lateral branches होती हैं और जो young axis होते हैं cortex is only one cell thick उसमें यह सिर्फ एक cell की मुटाईगा होता है लेकिन कुछ species ऐसे होती हैं जिसमें कि single layer होती है throughout the life यह mature stem में भी single cell ही रह जाती है single layer ही रह जाती है जबकि कुछ species ऐसे होती है जिसमें की कई species ऐसे होती है जिसके काटेक्स जो है multi layer होता है कई cell मुटा होता है कुछ species ऐसे होती है it is composed of two to three layers of high line cells जिसमें 2 या 3 layers present होती है cells hihiline होती है कि colorless होती है colorless नहीं होता उनके यह species थे example दिए होए आप यहां चत्र में देख सकते हैं, these are highline cells, cortex, यह single layer किसी किसी होते हैं, यहां पर यह 3 layer दिखाई दे रही है, 3 layer की, 3 cell की मुटाई के, and this is axial cylinder, बीचे प्रेजेंट है axial cylinder, अब on the basis of nature of highline cell, highline cell किस तरह का है, उसके अधार पर जो sphagnum होती है, वो दो sub-general में divide की जाती है, किस अधार पर, nature of the highline cell, highline cell किस तरह का है, जैसे कि इन sub-general sphagnum, या फिर ionofloey में, जो cortical highline cells है, वो fibrous होते हैं, और porous होते हैं, जबकि दूसरी जो sub-general है, lethal flowey में, they are without post, post present नहीं होते हैं, या फिर spiral technique नहीं होते हैं, बिल्पिल प्लेन होते हैं, इनका कारी का है, the mature cortical cell is divided इसलिए इसका कोई living rule नहीं है, इसा कोई, यह ज़्यादा mechanical support का कारी करते हैं, कुछ species जाते हुए है, in some species, जैसे कि tanelum and bolus cum, कुछ outer cortical cells होते हैं, enlarge होते हैं, और उनका shape बिल्कुल अलग से दिखाई देते हैं, become bottle shape, bottle जैसे या फिर retort shaped हो जाते हैं, और इनको retort cell कियाते है यहाँ पर आप देख सकते हैं, इस चित्र में, these are retort, these cells are retort cells, यह बाहर से अलग से दिखाई देते हैं, these are normal cells, यह कुछ को सुराही नुमा दिखाई देते हैं, और अगर हम transversation काटके देखें, तो उनका यह चौना दिखाई देता है, bladder की तरह, इनको retort cells कहते हैं, these two examples are iron flowy and this is lethal flowy, जब middle layer है, उसको hydrome कहते है, middle hydrome layer, and this is prosenkymatis, यह prosenkymatis की बनी होती है, यह 4 से 6 layered मोटी होती है, और इसका भी कार है, mechanical support, क्योंकि इसकी wall layers काफी मोटी दिखाई देती हैं, आप यहाँ देख सकते हैं, prosenkymatis region, यह बीच के dark colored cells है, this is prosenkymatis, जो 3rd cell है, 3rd layer है, that is central, cylinder, या फिर medulla, these cells होती है, center की, these are small, vertically elongated, and thin wall, and parenkymatis, इसका कारे कहा है, storage करना, they function as storage region, तो आप यहाँ चत्र में देख सकते हैं, this is prosenkymatis region, this is middle layer, इसको middle hydrome क्याते हैं, यह dark colored cells, thick wall, and central, जो है, axial cylinder, जो कि storage देखाई करती है, these are thin walled parenkymatis layers, अब leaf ka internal structure कैसा होता है, ज्यादा तर चीज़ें क्योंकि एक cell की मुटाई का होता है, इसलिए surface में देखने से ही हमें cell दिखाई दे जाते हैं, कि दो तरह के cells कौन-कौन से है, it is one cell in thickness, जो young leaf होती है, वो square या rectangular cell के cell से बनी होती है, जिसमें सारी cell एक दिखाई देती है, young cell में, लेकिन जो mature leaves हो जाती है, उनमें यह दो तरह के cells आसानी से पहचानी दा सकते हैं, क्योंकि alternate arrangement में, reticulate pattern में arrange होते हैं, उसमें से पहली है high line cells, transfer section में, these are high line cells, इनी को पहले बताया था होगी, कि इनकी जो spiral wall थेकिनी जो है, वो spiral होती है, और इसमें post present होते हैं, इनका कारी है absorption and retention of water, जिसके वो इसे सो capillary cell भी बोलते हैं, और दूसरी, small sized triangular या biconvex chlorophyllar cells, इसमें chloroplast present होगा, और इनका कारी है photosynthesis, and this is photosynthetic cell, triangular या biconvex. धन्यवाद, आशा करते हूँ, यह topic आपको समझ में आ गया होगा, आगे हम राए-फाइटा के 13 lecture में, स्वेग नाम के reproduction के variable पढ़ेंगे, धन्यवाद.